नमस्कार, आज हम अपेक्षित प्रश्नों की श्रृंखला को जारी रखेंगे। अ, समय सीमा को देखते हुए हमें अ, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो आपके Prelims परीक्षा से पहले कवर करने हैं। इसी के लिए हम कमेटी के साथ दूसरे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी लेके आए हैं। तो आज हम सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हमें लगता है आपकी परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण हैं और ज़रूरी हैं, उनको पहले डिस्कस करेंगे और फिर हम कमिटीज़ के बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे जब हम टॉपिक्स की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले वर्षाधरे प्रोजेक्ट जो कि कर्नाटका में शुरू हुआ था, क्लाउड सीडिंग एक्सपेरिमेंट है, कृत्रिम रूप से वर्षा किस तरीके से लाई जा सकती है उसके ऊपर ये प्रोजेक्ट था। फिर जैव ईंधन के बारे में हमने ऑलरेडी एक डिटेल क्लास की है हाल ही में, तो उसको आप रेफ़र करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाल ही में नेशनल जैव ईंधन पॉलिसी आई है 2018 की, तो उसके बारे में जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से मॉस जो होते हैं उनको बायो इंडिकेटर्स की तरह अब काम में लिया जाता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है आपके बायोफ्यूल्स के साथ। कुछ महत्वपूर्ण इनिशिएटिव्स जो भारत ने आसपास के देशों के साथ लिए हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण है संबंध इनिशिएटिव जो कि 10 राष्ट्रों के द्वारा है। और ये कौन से 10 राष्ट्र हैं, तो कई बार आपका प्रश्न बन सकता है इनमें से कौन सा राष्ट्र नहीं है। इसी तरीके से जो क्यूआर कोड होता है, जो ब्लैक और वाइट कोड होता है जिसको आप स्कैन करके सीधे आप पेमेंट कर सकते हैं, उसी तरीके से वो Q R code Bharat Q R code के नाम से रिलीज़ किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। और इसके द्वारा आप बिना किसी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या बिना किसी प्लास्टिक करेंसी के आप पेमेंट कर सकते हैं सिर्फ स्कैन करके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स यहाँ पर हुए हैं। फिर है आपका कॉर्सिया। अब कॉर्सिया महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि कई बार इसके ऊपर सीधा क्वेश्चन बन सकता है कॉर्सिया किससे रिलेटेड है, तो कॉर्सिया आपके कार्बन ऑफसेट से रिलेटेड है। और कार्बन ऑफसेट मुख्यतः किस में देखा जाएगा, जो एविएशन इंडस्ट्री है उसका कितना कार्बन एमिशन हो रहा है उसकी एनालिसिस के लिए किया जाता है। अगली महत्वपूर्ण चीज़ जो हम बात करते हैं वो है विभिन्न प्रकार के इंडेक्स और कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस उन इंडेक्स इंडेक्स को देती है। जैसे लिवेबिलिटी इंडेक्स हुआ, आपका लैक्टम प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स हुआ, डब्ल्यू ई एफ इंडेक्स हुआ। तो ये सारे जो इंडेक्सेस हैं ये कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस देती हैं, ये आपका महत्वपूर्ण सवाल बनता है। सवाल ये नहीं बनता है कि भारत की क्या रैंकिंग रही है किस इंडेक्स में, तो वो तो याद रखना भी मुश्किल है और UPSC ज़्यादातर इस तरीके के सीधे सवाल नहीं पहुंच पूछता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है। फिर रफ्तार क्या है, रफ्तार रिम्यूनरेटिव अप्रोच फॉर एग्रीकल्चर है। तो कृषि के क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण अप्रोचेस लाई गई थी। पहली तो है रफ्तार जो कि रिम्यूनरेटिव अप्रोच है एग्रीकल्चर के लिए, और दूसरा है आर्य। अब आर्य नाम से सुन के ऐसा लगता है कि आर्य जो है वो किसी साइंस या टेक्नोलॉजी फील्ड से रिलेटेड है, पर ये साइंस और टेक्नोलॉजी से नहीं है। ये इस चीज़ से रिलेटेड है कि किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा यूथ पॉपुलेशन को हम एनरोल कर सकते हैं और उनको ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ सकते हैं। अजय का सवाल है, उनको सरप्राइज़ गिफ्ट अभी तक नहीं मिला है, तो निश्चित तौर पे यहाँ से तो निकल ही गया है, आपके पास जल्दी पहुँचता होगा।
काप पंचायत जो है वो कुछ यूनियंस का आ, कुछ विलेजेस का एक समूह है जिसमें बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल और कंजर्वेटिव सोसाइटी की बात की जाती है और एंटी वुमेन एटीट्यूड की बात की जाती है। इसी तरीके से आपका ऑक्सफाम स्कैंडल और वाकान कॉरिडोर जो है दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। मिनरल्स में आपका एक मिनरल है जो कि पृथ्वी पे चौथा बहुत अबंडेंट मिनरल माना गया है जिसको कैल्शियम सिलिकेट परवोसिकेट कहा जाता है और ये अभी हाल ही में मिला है। तो वो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर प्रकृति खोज प्रोजेक्ट ट्वेंटी ट्वेंटी एट दोनों इंपॉर्टेंट है। विश्व का पहला फ्लोटिंग न्यूक्लियर प्लांट स्थापित किया गया है जिसको अडिमिक लोमोसोव कहा गया है। इसी तरीके से काफ़ी सारे केमिकल्स हैं जो फायरवर्क्स में काम में आते हैं जिनको बैन किया गया है। तो अक्सर आपके UPSC में ये क्वेश्चन आता है कि कौन सा केमिकल बैन हो गया है, किस केमिकल पे बैन लगा दिया है, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसी तरीके से फूड एडिटिव्स पूछे जाते हैं। तो फूड एडिटिव्स में मुख्यतः हमको ये देखना है कि कौन सा एडिटिव किस चीज़ पे अफेक्ट करता है, तो उस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो केमिकल जो आपके फायर फायर क्रैकर्स में या आतिशबाजी में कौन कौन से केमिकल्स आते हैं और कौन कौन से फूड एडिटिव्स हैं, दोनों आपके UPSC Prelims के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निर्माण का एक इनिशिएटिव चालू हुआ है जिसको next generation airport for Bharat कहा गया है। इसी तरीके से पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है भारत में, जो कि अमीनपुर लेक है। अरुणाचल प्रदेश की सियांग नदी जो है अब धीरे धीरे काली हो रही है, तो ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब ये आपके ना सिर्फ Prelims के लिए पेपर वन के लिए इंपॉर्टेंट है, पर जीएस पेपर टू के लिए भी इसके ऊपर आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का पैसेज बन सकता है। अक्सर एनवायरनमेंट से देखा गया है एक से दो पैसेजेस आते हैं, तो इस तरीके के जो पैसेजेस हैं, जो रीडिंग आउट्स हैं, वो आप अगर ध्यान से करेंगे तो वो बेटर रहेगा आपके लिए। फिर तीन महत्वपूर्ण स्कीम्स हैं, संकल्प, स्ट्राइव और सकाला, तीनों इंपॉर्टेंट हैं। संकल्प आपके स्किल एक्विजिशन के लिए है, स्ट्राइव आपकी स्किल स्ट्रेंथनिंग के लिए है, और सकाला जो है वो कर्नाटक में करप्शन के खिलाफ पब्लिसिटी के लिए है। तो किस तरीके से मेजर डिपार्टमेंट्स में एंटी करप्शन मूवमेंट लाया जा सकता है उसके ऊपर डील करती है। प्रोजेक्ट सनराइज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सनराइज़ की अगर हम बात करें तो सबसे पहले सनराइज़ कहाँ होता है? सबसे पहले सनराइज़ नॉर्थ ईस्ट में होता है, ये उत्तर पूर्व भारत में होता है। तो ये निश्चित तौर पर स्कीम जो है उत्तर पूर्व भारत से रिलेटेड है और ये जो लोग एच I we से पीड़ित हैं उनके लिए है, उनको किस तरीके से टैकल किया जा सके। तो इस तरीके के आपके डायरेक्ट सवाल होते हैं। अगर आप थोड़ा सा लॉजिक लगा के एसोसिएशन बना के याद करेंगे तो आपके लिए ये बहुत सरल हो जाएगा। अब जब कमिटीज़ की बात आती है तो कमिटीज़ के बाद हम दो चीज़ें और देखेंगे आज की क्लास में, कल्चर और डिजास्टर मैनेजमेंट। कमिटीज़ की जब बात आती है तो कमिटीज़ में मुख्य चीज़ यहाँ पर समझने की ये है कि बहुत सारी विभिन्न विभिन्न कमिटीज़ हैं जो आपको देखने को मिलेंगी, पर आपको ये ध्यान रखना है कि आपको उनमें से कुछ महत्वपूर्ण कमिटीज़ पिक करनी है।
और आ, सकाला जो है, अजय का सवाल है, सकाला कौन सी स्टेट में लागू हुआ है? सकाला कर्नाटका में लागू हुआ है। तो अब हम यहाँ पे जब बात करते हैं कमिटीज़ की, तो बहुत सारी कमिटीज़ हैं, जैसा कि हमने कहा, हमने कुछ महत्वपूर्ण कमिटीज़ को अंडरलाइन किया है, तो वो कमिटीज़ आपको ध्यान से फोकस करनी होंगी। तो पहला है गाडगिल कमेटी, ये कृषि में वित्त के बारे में बात करती है, तो किसी कृषि में किस तरीके से वित्तीय निवेश किया जा सकता है, इसी तरीके से ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय निवेश कैसे हो सकता है, इसके लिए वेंकटैया कमेटी आई थी। बैंकों में कस्टमर सर्विस को और बेहतरीन बनाने के लिए गोईपोरिया कमेटी आई थी। और आपके फाइनेंशियल इंक्लूजन या वित्तीय समावेश की अगर हम बात करें तो उसके लिए उषा थोरट कमेटी आई थी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कमेटी हैं आपके बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड। पर बैंकिंग में हम जब बात करते हैं तो ये यहीं तक सीमित नहीं रहता। हम बात करते हैं कि किस तरीके से बैंकों में कंप्यूटराइजेशन हो रहा है, तो उसके लिए आपकी रंगराजन कमेटी और राजा मन्नार कमेटी आई है। फिर आपकी फाइनेंशियल एग्रीगेट सिस्टम के लिए रेडी, रेडी कमेटी आई है। तो ये दोनों कमिटीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके Prelims के पर्सपेक्टिव से। मेंस के लिए अगर हम बात करें तो बहुत सारी कमिटीज़ आप मेंस में अपने आंसर में सब्सटैंशिएट कर सकते हैं कि अगर आपका लेट से जीएसटी पे क्वेश्चन है तो जीएसटी से रिलेटेड कौन-कौन सी कमिटीज़ हैं, उनकी क्या-क्या रिकमेंडेशंस हैं, अगर आप वो दे देते हैं तो आपका आंसर थोड़ा बेहतरीन बन जाता है। तो कमिटीज़ जो मेजर वंस हैं उनको याद रखना ज़रूरी है। टैक्स के पर्पज़ से या कर के पर्पज़ से अगर हम देखें तो अरविंद मोदी कमेटी आई थी, इसने बोला था कि इनकम टैक्स को सिंप्लीफाई किया जाना चाहिए। दूसरी जो इम्पोर्टेंट कमेटी आई है वो है ऐश्वर्या कमेटी। ऐश्वर्या कमेटी ने वापस इनकम टैक्स की सिंप्लीफिकेशन की बात की है और इसमें उन्होंने बोला जो टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स है, जिसको हम टीडीएस बोलते हैं, उसको घटा के पाँच परसेंट कर दिया जाना चाहिए। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कमिटीज़ हैं जो हम यहाँ पर बात करते हैं टैक्सेशन की। अब हम आते हैं जीएसटी पे, goods and service tax. Goods and service tax की जब हम बात करते हैं तो अमित मित्रा कमेटी एक महत्वपूर्ण कमेटी है जिस पे चर्चा की जा रही है, जिसने ये बोला था कि जीएसटी किस तरीके से रोल आउट होना चाहिए और किस तरीके से सारे स्टेट्स में इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा। इसी की तरह विनोद कुमार कमेटी आई थी जिसने जीएसटी के जो भी लॉ पारित किए गए हैं उसको रिव्यू किया था और उसके बारे में एक डिटेल्ड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की थी। अगर खेलकूद में हम देखें तो एक बहुत महत्वपूर्ण कमेटी आई है जिसको राव इंद्रजीत सिंह पैरालंपिक कमेटी कहा गया है। ये मुख्यतः फिजिकली चैलेंज लोगों के लिए थी और उनको किस तरीके से स्पोर्ट्स में आगे बढ़ाया जाए उसके लिए राव इंद्रजीत कमेटी है। तो राव इंद्रजीत कमेटी आपके लिए वापस इंपॉर्टेंट है। आ, दूसरी महत्वपूर्ण बात जो हम यहाँ पे करते हैं वो है लोढ़ा पैनल। अब लोढ़ा पैनल बीसीसीआई रिफॉर्म्स पे आया था। लोढ़ा पैनल का एक जो है वो बेसिकली जो मुदगल कमेटी आई थी उस पर और इंस्टांस दिए गए थे लोढ़ा कमेटी में। तो लोढ़ा कमेटी और मुदगल कमेटी दोनों ही आपके बीसीसीआई से रिलेटेड हैं और स्पोर्ट्स के लिए ये दोनों ही टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं। ना सिर्फ आपके Prelims और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, पर जो स्टूडेंट्स स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं और इंटरव्यू में उनके लिए ये टॉपिक्स वापस महत्वपूर्ण होते हैं। अगला है डिफेंस के लिए। हमने जो पिछली कक्षा ली थी डिफेंस और स्वास्थ्य की, उसमें हमने धीरेन्द्र सिंह कमेटी की बात की थी, हमने शेख कमेटी की बात की थी।
उसके अलावा डिफेंस में एक और बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है, वो है मधुकर गुप्ता कमेटी। ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से डील करती है। तो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है दोनों भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कमेटी है। इसके लिए जो कमेटी आई गई है वो भी इम्पॉर्टेंट है। अब एनवायरनमेंट के इश्यूज़ भी या पर्यावरण के इश्यूज़ भी आजकल बहुत न्यूज़ में हैं। तो सरस्वती नदी सही में किसी ज़माने में एग्जिस्ट करती थी या नहीं, उसकी डिस्कवरी के लिए, उसकी खोज के लिए एक कमेटी आई थी जिसको वाल्दिया कमेटी कहा गया है, जो कि इम्पॉर्टेंट है। इसी तरीके से आपके रेलवे की रीस्ट्रक्चरिंग के लिए विवेक देबरॉय कमेटी आई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसने ये रिकमेंडेशन दी थी कि नॉर्मल बजट में रेल बजट को मर्ज कर देना चाहिए। तो ये आपकी दो इंपॉर्टेंट कमिटीज़ हैं। ये जो आपकी कमेटी है ये स्पोर्ट्स के सॉरी रेलवेज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर जॉर्ज कुरियन बहुत इंपॉर्टेंट है वापस। इसने ये कहा था कि जो माइनॉरिटी स्टेट्स हैं, जहाँ पर हिंदू माइनॉरिटी है, हिंदू माइनॉरिटी पॉपुलेशन है, वहाँ पर उनको माइनॉरिटी स्टेटस दिया जाना चाहिए हिंदूज़ को, और इसके लिए जॉर्ज कुरियन कमेटी आई थी। ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है। फिर है आपकी अजय शंकर कमेटी। अजय शंकर कमेटी ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के रिफॉर्म्स की बात की थी और ये कहा था कि किस तरीके से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को रीटैकल किया जा सकता है और उसके इश्यूज़ को किस तरीके से हैंडल आउट किया जा सकता है। माधवन मेनन कमेटी और टंडन कमेटी दोनों ही इंपॉर्टेंट है। सरकारी एडवर्टाइजमेंट्स पे जो कमेटी लाई गई थी, उनके रिफॉर्म्स के लिए जो कमेटी लाई गई थी और सुप्रीम कोर्ट में जो इनको ले जाया गया था कि किस तरीके से गवर्नमेंट की क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए एडवर्टीजमेंट्स को लेके, उसके ऊपर ये दोनों कमेटीज़ आई थी और ये विज्ञापन की कक्षा में है, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है। जो स्टूडेंट्स कॉमर्स बैकग्राउंड या मैनेजमेंट बैकग्राउंड से दे रहे हैं उनके लिए भी ये कमिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यूजीसी की अगर हम बात करें तो दो इंपॉर्टेंट कमिटीज़ आई हैं। एक तो हरि गुप्ता कमिटी, हरि गौतम कमेटी आई है जिसने यूजीसी के स्टेटस के बारे में बात की थी। दूसरा कस्तूरी रंजन कमेटी आई है जिसने new education reform, new education policy की बात की है। तो शिक्षा के क्षेत्र में भी दो इंपॉर्टेंट कमिटीज़ की हमने बात की। गैस प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो सुरेश प्रभु कमेटी आई है। हाल ही में जो एलपीजी सिलेंडर्स की बात की जा रही है उसके चलते सुरेश प्रभु कमेटी इंपॉर्टेंट है। ब्लैक मनी को रोकने के लिए आपकी एमबी शाह कमेटी आई है, ये भी वापस बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से दीपक मोहंती कमेटी जो है वो इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट की बात करती है। तो ये इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में कहती है, जैसे महिलाओं के खाते खुलने चाहिए, बायो बायोमेट्रिक्स आइडेंटिफिकेशन आधार के द्वारा किया जाना चाहिए, गोल्ड किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में, सुकन्या शिक्षा योजना के बारे में। तो इन सभी स्कीम्स को जोड़ने के लिए एसएमएस एक्नॉलेजमेंट करने के लिए आपकी दीपक मोहंती कमेटी आई थी। जो नचिकेत मोर कमेटी है ये बिजनेस करस्पॉन्डेंस से डील करती है फाइनेंशियल कंपनीज में। इसी तरीके से आपकी बैंक्रप्सी कोड के लिए विश्वनाथन कमेटी आई थी। अब हमने इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड पर एक अलग क्लास ली है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके Prelims और मेंस दोनों के लिए। तो इसको ध्यान से करिए। अजय कुमावत का क्वेश्चन है कि कमेटी की डेट क्या है? तो कमेटी की डेट्स यूजुअली आपसे नहीं पूछी जाती हैं। अगर आपके पास लगभग आप मान लीजिए डेढ़ सौ से 200 कमेटीज़ हैं, अगर आप सबकी डेट याद करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको एक भी डेट याद नहीं रहेगी और इस तरीके के सवाल यूजुअली नहीं पूछे जाते हैं। कमेटी क्या है, उसकी रिकमेंडेशंस क्या थी और वो किस चीज़ से रिलेटेड थी, यही कुछ महत्वपूर्ण सवाल हैं जो पूछे जाते हैं। और हाल ही में तो पिछले दो तीन साल का ट्रेंड अगर देखा जाए तो कमिटीज़ के ऊपर क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, तो ट्रेंड चेंज हो रहा है, इसलिए आपको डेट्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। जो कमेटी की की रिकमेंडेशंस और की फाइंडिंग्स है उस पर फोकस करने की ज़रूरत है। अगला है मशेलकर कमेटी, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्वच्छ भारत से रिलेटेड है। तो स्वच्छ भारत को लेके किस तरीके से नेशनल कैंपेन चलाया जाए राष्ट्रीय स्तर पर, उसकी इसमें चर्चा की गई है। इसी तरीके से अरविंद पनगारिया कमेटी है, ये वापस बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत जापान सहयोग से जो बुलेट ट्रेन चालू हो रही है उसके रिकमेंडेशंस के लिए ये कमेटी आई थी और इसके लिए ये इंपॉर्टेंट है। अगला है आपका इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट और इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, दो महत्वपूर्ण टॉपिक हैं कि किस तरीके से अंतर्राज्यीय जल विवाद चल रहे हैं। तो उसमें जैसे गोदावरी नदी हो गई, आपकी महादई नदी हो गई, जो कि हम अगली कक्षा में और बात करेंगे, जो कि मंडोवी नदी है आपके गोवा और कर्नाटका के बीच में डिस्प्यूट है। तो इस तरीके से ये सारी नदियों को किस तरीके से रिजुविनेट किया जाए और किस तरीके से अंतर्राज्यीय जो डिस्प्यूट्स हैं उनको रिजॉल्व किया जाए, उसके लिए दीपक नायर कमेटी आई थी। पर दीपक नायक कमेटी सिर्फ गोदावरी नदी के लिए थी। तो कई बार ये पूछा जा सकता है कि कौन सी कमेटी किस नदी से रिलेटेड है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा दीपक दीपक नायक कमेटी जो है गोदावरी नदी से रिलेटेड है। नई एजुकेशन पॉलिसी की हमने बात करी, कस्तूरी रंजन कमेटी की हमने बात की, इसी तरीके से टी एस सुब्रमण्यम कमेटी आई थी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है एजुकेशन के लिए। अय्यप्पन कमेटी मैराइन फिशरी के लिए आई थी और मैराइन फिशरी या मत्स्य पालन के लिए एक नेशनल ड्राफ्ट पॉलिसी भी रिलीज़ की गई है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी और बजट मैनेजमेंट एक्ट के लिए एन के सिंह कमेटी आई थी जो कि आपको ध्यान में रखनी होगी। बहुत सारी मॉनेटरी पॉलिसीज़ को लेके उर्जित पटेल कमेटी आई, फिर आपकी बीमल जालान कमेटी आई। मुख्यतः आप इस तरीके से समझ सकते हैं जो भी आपके आरबीआई के गवर्नर्स रहे हैं उनके ऊपर कुछ ना कुछ कमेटीज़ आई हैं अलग अलग टाइम पे और उनके रिफॉर्म्स क्या है। जैसे उर्जित पटेल का मुख्यतः मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर काम था, तो किस तरीके से इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए उस पर काम था। बीमल जालान ने स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड कमेटी बैठाई थी। तो ये जैसे हमने बोला कि ये सारी कमेटीज़ क्योंकि रिनाउंड पर्सन्स के द्वारा हैं इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। फिर है आपकी सुदर्शन सेन कमेटी, ये फिनटेक के लिए है। फिनटेक का मतलब होता है वित्तीय टेक्नोलॉजी।
जिस तरीके से आप प्रौद्योगिकियों को वित्तीय क्षेत्र के साथ जोड़ सकते हैं, डिजिटल पेमेंट्स की हम बात करते हैं, तो उसके लिए जो जो कमेटी आई है उसका नाम है सुदर्शन सेन कमेटी और ये इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, रविकांत का क्वेश्चन है, तो निश्चित तौर पे इंटर स्टेट आर्टिक डिस्प्यूट्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। हम विभिन्न आर्टिकल्स की लिस्ट जो कि इंपॉर्टेंट है वो अगली कक्षा फ्राइडे को लेके आएंगे, तो आप उसमें से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स ध्यान में रख सकते हैं। अगली जो महत्वपूर्ण कमेटी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे वो है आपकी डिसइन्वेस्टमेंट की और बैंकिंग सेक्टर की। तो वीरप्पा मोइली कमेटी आई थी जिसने विनिवेश की बात की थी या डिसइन्वेस्टमेंट की बात की थी। हाल ही में ये ज़्यादा न्यूज़ में है एयर इंडिया डिसइन्वेस्टमेंट को लेके, और इसी के लिए ये आपकी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट भी होता है। और एक और इंपॉर्टेंट कमेटी है जिसमें साइना नेहवाल को अपॉइंट किया गया है, जो ओलंपिक्स कमेटी एथलीट्स कमीशन के द्वारा है, और इसका मुख्य कार्य ये है कि किस तरीके से जो एक्टिव एथलीट्स हैं उनको ओलंपिक कमेटी के साथ जोड़ा जा सके। मधुसूदन साहू कमेटी आई थी, उसने इंसॉल्वेंसी की वापस बात की थी। तो इंसॉल्वेंसी के लिए हमने दो कमेटीज़ ऑलरेडी कर ली। अब जैसा कि हमने कहा इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके मेंस के लिए। तो मेंस में अगर आपका प्रश्न आता है तो आप इन कमेटीज़ का रेफरेंस देके आपका मेंस का आंसर और अच्छा बना सकते हैं। इसी तरीके से हमारी वन रैंक वन पेंशन के लिए नरसिम्हा रेड्डी कमेटी आई थी, जो कि वापस बहुत इंपॉर्टेंट है। और JP Nadda committee fire safety के लिए आई थी, सभी सरकारी अस्पतालों में किस तरीके से फायर सेफ्टी के रूल्स आने चाहिए उनसे ये डील करती है। जब विमुद्रीकरण हुआ था तो उसके बाद सारी ही एटीएम मशीन्स को रिकैलिब्रेट किया गया था। उस रिकैलिब्रेशन प्रोसेस के लिए एसएस मुद्रा कमे मुंद्रा कमेटी आई थी, जो कि वापस इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से आपको पिक आउट करना है कि कौन कौन सी मेजर घटनाएं हुई हैं साल भर में और उनसे रिलेटेड कौन कौन सी कमिटीज़ आई हैं जो इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने पहले पीपीपी सेल की बात की थी, वापस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में आपकी केलकर कमेटी आई है, जिसके फैक्टर्स जो दिए गए हैं, जो इकोनॉमिक स्लो डाउन की बात की गई है उसमें किस तरीके से रिफॉर्म्स आने चाहिए और जो रिकमेंडेशंस दी गई हैं केलकर कमेटी के द्वारा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो केलकर कमेटी रिकमेंडेशंस आपकी वापस यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। फिर लास्ट जो एक इंपॉर्टेंट है वो है शैलेश नायक कमेटी। ये कोस्टल जोन्स के लिए आई थी कि जो जो भी इकोनॉमिकली सेंसिटिव कोस्टल जोन्स हैं आ, उनके लिए कौन कौन सी कमेटी सॉरी कौन कौन सी चीज़ों को ध्यान में रखा जाएगा, उसके लिए ये कमेटी आई थी। अब हम बात करते हैं संस्कृति की और डिज़ास्टर मैनेजमेंट की। तो संस्कृति की जब हम बात करते हैं तो ये टॉपिक आपके मेंस के लिए तो बेहद ही इंपॉर्टेंट है। हमारी एक अलग से प्लेलिस्ट है इंडियन कल्चर एंड आर्ट की, जहाँ पर आप कल्चर के बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं। बहुत सारी बार ऐसा सवाल आता है कि कहाँ पे कौन सा म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट फेमस है, कौन सा फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है। तो लोसर फेस्टिवल आपका लद्दाख में मनाया जाता है, जो हाल ही में न्यूज़ में था। लेबोंग ओमानी जो है म्यूज़िक है आपके त्रिपुरा का। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो हाल ही में न्यूज़ में थे अक्सर पूछे जाते हैं। यहाँ पर एक सवाल है जो आपकी पौराणिक हिस्ट्री से या पौराणिक इतिहास से पूछा गया है। अब अगर इतिहास की हम बात करें तो जो नवीन इतिहास है, जिसको हम मॉडर्न हिस्ट्री कहते हैं, उसके क्वेश्चंस मुख्यतः मेन में आते हैं, मेंस में आते हैं, और जो एंशिएंट हिस्ट्री है वो मुख्यतः आपका Prelims में आता है। तो Prelims में जब हम बात करते हैं तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। पहला नियोलिथिक पॉटरी जो है कश्मीर में कहाँ डिस्कवर किया गया, तो हाईगाम एरिया सोपोर में डिस्कवर किया गया। अब इतिहास के सेक्शन में अक्सर इस तरीके के मैप लोकेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या जगहों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उनको आप ज़रूर करिए। अगला है दीप धरोहर, ये सांस्कृतिक मिनिस्ट्री या सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा लाया गया था और इसमें जितने भी हमारे दिवाली के समय जो कल्चरल आर्ट्स हैं जो हम धीरे धीरे ख़त्म कर रहे हैं, लूज़ कर रहे हैं, उनको न्यूज़ में लाया गया था। इसी तरीके से केरल में एक राष्ट्रीय स्तर का बनाना फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया था कलियूर में, जो कि वापस महत्वपूर्ण है। आपका श्रवण बेलगोला में महामस्तक अभिषेक महोत्सव किया गया था, राष्ट्रपति द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया था, जो कि इम्पॉर्टेंट है। और ये हर 12 साल में सेलिब्रेट होता है, लगभग 1000 साल से ये प्रक्रिया चलती आ रही है। इसी तरीके से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने लगभग 50 मॉन्यूमेंट्स की लिस्ट निकाली है जिनको अब अनट्रेसेबल घोषित कर दिया गया है। अब इसको अनट्रेसेबल घोषित करने के बहुत सारे कारण हैं। कुछ लोग मानते हैं कि जो शहरीकरण फैला है उसकी वजह से ये मॉन्यूमेंट्स धीरे धीरे लुप्त होते जा रहे हैं। सबसे ज़्यादा मॉन्यूमेंट्स जो लुप्त पाए गए हैं वो आपके उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में है, इसलिए ये वापस इंपॉर्टेंट है। कुंभ मेले को पहली बार यूनेस्को के इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज का हिस्सा बनाया गया है। आ, हमने यूनेस्को के कल्चरल टेंजिबल हेरिटेज और इनटेंजिबल हेरिटेज पे दो अलग अलग क्लासें की हैं, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उनको डिटेल में कवर करिए। मेंस के लिए तो उनको छोड़ना ही नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से आपके मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा चार मिशंस चलाए गए हैं। पहला मैन्यूस्क्रिप्ट के लिए, दूसरा लाइब्रेरी के लिए, तीसरा गांधी हेरिटेज के लिए और चौथा मॉन्यूमेंट्स और एंटिक्विटीज़ के लिए है, जो कि चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसी तरीके से प्रोजेक्ट मौसम जो है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और आपका आ, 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 एक आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और Indira Gandhi art and national centre for art से रिलेटेड है। तो ये प्रोजेक्ट मौसम जो है वापस बहुत इंपॉर्टेंट है। उनतीस अलग अलग राष्ट्रों ने इस राष्ट्र जो है इसका हिस्सा बने हैं और इसमें जो इंस्क्रिप्शंस हैं वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्ट में टैग होंगे। एक कोई एक रिक्वेस्ट है शक्ति की बुद्धिज़्म और जैनिज़्म की वीडियो पर, तो निश्चित रूप से हम अलग अलग रिलीजन्स पे कॉन्सेप्ट लेके आएंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी आपकी भारतीय संस्कृति का हिस्सा है। तो जो हमारी आर्ट और कल्चर की प्लेलिस्ट है ये उसी का हिस्सा बनेगा और हम इस पर जल्दी एक लेक्चर लेके आएंगे। अगला है इंडोलॉजी के लिए हिरोशी मुराई को डिस्टिंग्विश इंडोलॉजिस्ट अवार्ड दिया गया है और ये जापान के इंडोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने जापान की इंडोलॉजी पे कार्य किया है। तो ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। इसी तरीके से आदि महोत्सव मनाया जाता है जो कि आदिवासी जनजाति के लिए है। अब हम बात करते हैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट की। जब हम डिज़ास्टर मैनेजमेंट की बात करते हैं तो आपकी एनडीएमए गाइडलाइंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। मेंस आपका सब्सटैंशियल सेक्शन बनता है जहाँ पर हर साल एक ना एक एनडीएमए गाइडलाइन पर सवाल आता ही है। तो एनडीएमए गाइडलाइंस आपको डिटेल में करनी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, हम यहाँ पर Prelims के पर्सपेक्टिव से, से अगर डिज़ास्टर मैनेजमेंट को लाना चाहें तो क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहले तो धर्म का कॉन्सेप्ट जो कि आपका डैम सेफ्टी एसोसिएशन आया था जो कि केरल में हुआ था, तो धर्म एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बन जाता है आपका यहाँ पर। किस तरीके से रेलवे में हाल ही में कठुआ में एक्सीडेंट हुआ था तो उसके प्रमुख कारण क्या रहे हैं, ओवरवर्क ट्रैक्स क्या हैं, किस तरीके से रेलवे नेटवर्किंग बेहतरीन बना जा, बनाया जाना चाहिए, जो रेल फ्रैक्चर्स हैं उनको ठीक किया जाना चाहिए। फिर इसी तरीके से एक विश्व दिवस मनाया जाता है डिज़ास्टर रिडक्शन पे, तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है हर साल। और इसमें इस बार सेंडाई सेवन की बात की गई। इसमें ये माना गया कि सेंडाई फ्रेमवर्क में सात टारगेट हमने माने हैं, उसमें से जो एक पहला टारगेट है वो है डिज़ास्टर मोर्टेलिटी। तो किस तरीके से डिज़ास्टर की वजह से मृत्यु दर में वृद्धि हो जाती है और उसको हम किस तरीके से रोक सकते हैं, क्या-क्या कदम उठा सकते हैं, वो कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ थी जो इसमें डिस्कस की गई थी। इसी तरीके से हमने उड़ीसा के क्षेत्र में पहला automated early warning system release किया जो कि मुख्यतः इन क्षेत्रों में, उड़ीसा के इन क्षेत्रों में लाया गया था और ये इम्पॉर्टेंट है। वर्ल्ड हेरिटेज सिटी अहमदाबाद को घोषित किया गया है, रविकांत सही कह रहे हैं, और चेन्नई को क्रिएटिव सिटी लाया गया है तो क्रिएटिव सिटी अवार्ड दिया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है जहाँ स्टूडेंट को कन्फ्यूजन हो सकता है। इसी तरीके से सेंडाई फ्रेमवर्क 2015 से 2030 तक का लाया गया है और 2015 के बाद के जो भी डेवलपमेंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई करके उन पर काम किया गया है। तो ये कुछ प्रमुख डेवलपमेंट्स थे जो हमने बात की आपके Prelims के लिए जो अपेक्षित प्रश्न बन सकते हैं। आगे की कक्षा में हम फ्राइडे को जो लेके आएंगे उसमें हम प्रमुख बिल्स पॉलिसीज़ लेके आएंगे जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। इसी के साथ राजनीतिक विज्ञान और इंटरनेशनल रिलेशंस के महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आएंगे, तो आप जुड़े रहिए। धन्यवाद।